नमस्कार मेरे प्यारे भाई बहन, एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल में। प्यारे मित्रों, मकर संक्रांति की आप सभी को हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। प्यारे मित्रों, नया वर्ष चालू होने वाला है और नया साल आते ही सबसे पहला जो त्यौहार हमारे हिंदुओं में मनाया जाता है वो होता है मकर संक्रांति का। आप सभी को पता ही होगा कि मकर संक्रांति क्यों मनाई जाती है। दोस्तों, सूर्य देव जिस समय मकर राशि में प्रवेश करते हैं ना, उस समय सूर्य की मकर संक्रांति होती है। जी हाँ दोस्तों, अब नए साल में मकर संक्रांति एक बहुत ही बड़ा पर्व हमारे लिए होने वाला है। हिंदू धर्म में मकर संक्रांति का विशेष महत्व होता है। मान्यता है कि मकर संक्रांति के मौके पर स्नान करने से, दान पुण्य करने से अत्यंत ही लाभ होता है। दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और अब बात करते हैं कि 2024 में मकर संक्रांति पर्व कब मनाया जाएगा। प्यारे मित्रों, वैसे तो प्रतिवर्ष यह त्यौहार 14 या फिर 15 जनवरी को मनाया जाता है। प्यारे मित्रों, इस वर्ष यानी कि 2024 में मकर संक्रांति 15 जनवरी को मनाई जाएगी। जी हाँ दोस्तों, इसका जो शुभ मुहूर्त है वो है सुबह दो बजकर चौवन मिनट से। उस समय सूर्यदेव मकर राशि में प्रवेश करेंगे। उसके बाद सूर्यदेव करीब एक महीने तक मकर राशि में ही रहेंगे। यानी कि जो लोग उस दिन स्नान आदि कर सकते हैं अत्यंत ही उत्तम है। अन्यथा यदि आप किसी भी कारणवश नहीं कर पा रहे तो एक माह तक आप स्नान आदि करके पुण्य कमा सकते हैं। इसका असर लोगों की जिंदगी पर भी अत्यधिक पड़ता है। दोस्तों, ये बहुत ही शुभ दिन माने जाते हैं, तो इन दिनों में दान पुण्य अवश्य ही करना चाहिए, गंगा में स्नान अवश्य ही करना चाहिए। जो भी हो सके बूढ़े बुजुर्गों को आपको दान पुण्य करना चाहिए, बेसहारा लोगों को दान करना चाहिए, अत्यंत ही उत्तम माना जाता है। प्यारे भाई बहनों, मकर संक्रांति का जो महापुण्य काल है वो है सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट से सुबह नौ बजे तक। जी हाँ दोस्तों, इस समय में आपको मकर संक्रांति का स्नान और दान करना चाहिए, अत्यंत ही उत्तम होगा। उस दिन महापुण्य काल एक घंटा पैंतालीस मिनट तक है। पुण्य काल में भी मकर संक्रांति का स्नान और दान करना शुभ माना जाता है। मकर संक्रांति का जो पुण्य काल है वो है दस घंटे इकतीस मिनट तक रहेगा। जी हाँ दोस्तों, मकर संक्रांति पर पुण्य काल सुबह सात पंद्रह बजे से लग करके पाँच बजकर छियालीस मिनट तक रहेगा। अब दोस्तों, मकर संक्रांति के दिन रवि योग भी बन रहा है। जी हाँ दोस्तों, जो कि अत्यंत ही उत्तम माना जाता है, वह शुभ माना जाता है। यह योग सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट से आठ बजकर सात मिनट तक रहेगा। ज्योतिषों की माने दोस्तों तो रवि योग में स्नान करने से, सूर्यदेव की पूजा करने से अत्यंत ही लाभ मिलता है। साल 2024 में मकर संक्रांति का पर्व जो होता है कई लोगों के जीवन में खुशियां लाने वाला है। यह बहुत ही बड़ा पर्व हमारे हिंदू धर्म का होता है, तो आप सभी लोग मकर संक्रांति मनाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। और उस दिन गंगा में स्नान करना भी बहुत उत्तम होता है, तो स्नान करने का भी पूरा पूरा प्रयास करें। यदि आप उस दिन नहीं कर सकते हैं तो आप एक माह के बीच में कभी भी जाकर के गंगा में स्नान करें, दान पुण्य करें। यदि वह भी संभव ना हो, आप ऐसी जगह हैं जहां पर स्नान आप कर ही नहीं सकते हैं दोस्तों, तो गंगा जल का घर में छिड़काव कर लें, वो भी अत्यंत ही उत्तम माना जाता है। तो आज की वीडियो में इतनी जानकारी, इतनी जानकारियों के साथ आज का वीडियो हम समाप्त करते हैं। जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों।
साथ ही साथ comment में सूर्य भगवान का जयकारा जरूर लगाएं और आप सभी को मकर संक्रांति की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। बहुत जल्द मिलते हैं नए वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ। हर हर महादेव।